कितना फर्क है सामाजिक न्याय में सत्ता पक्ष के और विपक्ष के? और बड़ा ताज्जुब इस बात का, पिछहत्तर बरस बीत गए ना गरीबी खत्म हुई, तब भी गरीबी का मुद्दा, आज भी गरीबी का मुद्दा। सत्तर के दशक में भी सामाजिक न्याय का झंडा बुलंद होता था और आज भी 2023 में सामाजिक न्याय का झंडा बुलंद हो रहा है। यानी कि सिर्फ चुनाव जीतने का मैकेनिज्म है।
कि पांच अलग-अलग दलों के प्रवक्ताओं को सुन चुका हूं और इसके पहले जब महिला आरक्षण पे बहस हो रही थी तब भी मैंने कहा था कि अंदर से कोई इसका पक्षधर नहीं है। ये एक राजनीतिक स्थिति ऐसी बन गई कि आप उसको ना नहीं कह सकते हो कि मनोज सिंह काका की पार्टी ने भी समर्थन किया, जेडीयू ने भी समर्थन किया, सबने समर्थन किया। ये जो पिछड़ों का मुद्दा है, आरक्षण का इशू है, सिद्धांत के तौर पे, विचार के स्तर पे सुनने में बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा बौद्धिक लगता है ये कि हम चाहते हैं ऐसा, ऐसा सोशलिस्ट चाहते थे, ऐसा हमारे पूर्वज चाहते थे, ऐसा अंबेडकर ने इन्वेसेज किया था। सुनने में अच्छा लगता है, कहने में अच्छा लगता है। मुझे तो लगता है, और मैं कन्विंस्ड हूं जब मैं ये कहता हूं कि अंदर से कोई पॉलिटिकल पार्टी, ये मनुवाद उनके अंदर है, कोई पार्टी चाहती वाहती नहीं है।
हम्म।
ये ये एक पॉलिटिकल टूल है। अभी मैं धर्मेंद्र प्रधान जी को सुन रहा था राहुल गांधी के बाद, उन्होंने कहा कि राहुल गांधी के पिताजी क्या कर रहे थे मंडल कमीशन पे। अब पता नहीं उस समय बीजेपी क्या कर रही थी मंडल कमीशन पे, ये कोई उनसे पूछे, गुरु प्रकाश पासवान जी से पूछे। राजीव गांधी तो उस कमीशन की रिपोर्ट पे बैठे ही थे, आडवाणी जी, अटल जी वो क्या कर रहे थे।
रथ यात्रा
अब, अब चक्र घूमा है तो आपको उस दिशा में जाना पड़ेगा, क्योंकि पॉलिटिकल डिस्कोर्स बदल चुका है। देश की राजनीति का पॉलिटिकल डिस्कोर्स बदला है। इसलिए गुरु प्रकाश जी हमारे अच्छे मित्र हैं, पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, लेकिन उनको जो रेयर व्यू में देख के, जो सापड़ा जी ने कहा कि रेयर व्यू में देख के गाड़ी चलाना चाहते हैं, आपकी कमीज, मेरी कमीज आपकी कमीज से सफेद है, आपने 75 सालों में, 70 सालों में इतने मुख्यमंत्री दिए, हमने इतने दिए, ये, ये, ये बताएंगे।
नहीं, यहीं से यहां से अगर 2024 का अंदाजा लगाने की कोशिश हो, विपक्ष की लामबंदी है कि ये मुद्दा हिट करेगा और असहज करेगा सत्ताधारी पार्टी को।
अब ये, ये इसीलिए लाया गया है गरिमा, ये कैलकुलेटेड थॉट आउट प्लान है। ये अचानक से पिछड़ों के लिए कोई ऐसी मन में श्रद्धा जाग गई, कोई ऐसा भाव जाग गया कि नहीं इनको एम्पावर करके रहना है। राहुल गांधी जी ने कहा पिछली, पिछली बार गलती हो गई थी, वो महिला आरक्षण के समय भी गलती हो गई, आरक्षण के समय भी गलती हो गई, उसको वो ठीक करना चाहते हैं, बहुत अच्छी बात है।
मंडल कमीशन के समय पर
जड़ता नहीं होनी चाहिए, मनुष्य की सोच में बदलता रहना चाहिए, आदमी समय के साथ बदलता है। बीजेपी भी बदली है, वो कमंडल और मंडल दोनों की पार्टी है आज की तारीख में, और इसीलिए उसने एक डेडली कॉकटेल बनाया है उससे लड़ने के लिए। जब वो 80-20 की बात करते हैं और खासतौर पे जब योगी जी 80-20 की बात करते हैं तो इधर से 85-15 की बात होगी। इधर से मैं मुझे लगता है दस दिनों से कह रहा हूं कि बिहार से जब यह आंकड़ा आएगा तो कर्नाटक से एक आंकड़ा दिया जाएगा, और अब उससे बात आगे बढ़ गई, राजस्थान वाले कह रहे हैं हम भी कराएंगे, छत्तीसगढ़ वाले कह रहे हैं हम भी कराएंगे, क्योंकि पूरा डिस्कोर्स आपको पिछड़े और अगड़े पे लेके आना है।
हम्म। हम्म।
ये एक ऐसा मुद्दा है जो नरेंद्र मोदी को, ये ये मंडल, मैं तो कहता हूं 3.0, मैं पहले भी त्यागी जी थे कि मैं 1.0 तो उनको मालूम है, वो उसके गवाह रहे हैं सब, पूरी दुनिया जानती है कि वीपी सिंह ने किया। मैं 2.0 उसको कहता हूं जिस समय 2015 में लालू यादव और नीतीश कुमार मिले, उन्होंने एक ऐसे व्यक्ति की का रथ रोक लिया जो इनविंसिबल लग रहा था नरेंद्र मोदी को, तो उसको मैं अगर 2.0 मानूं तो ये 3.0 है कि कि उसको किसी भी तरीके से जात के नाम पे उसको इकट्ठा करके हमको रोक लेना है नरेंद्र मोदी को, इसलिए आया है।
हम्म। ये थ्री पॉइंट थ्री पॉइंट ओ है।